लालू चाचा, आज तो हम सबकी दिहाड़ी बहुत अच्छी खासी बनने वाली है, क्योंकि हम लोगों के हाथ आज अच्छी खासी मछलियां लग गई हैं। ऐसा करो जल्दी जल्दी चलो मंडी पहुंचते हैं, वहीं पे सारी मछलियां बेचेंगे, कहीं लेट ना हो जाए मंडी पहुंचने में। थोड़ा कदम जल्दी जल्दी बढ़ाओ। राहुल, इससे ज़्यादा तेज मैं अपना कदम नहीं बढ़ा सकता हूँ भाई, क्योंकि मछली पकड़ते समय मेरे पैर में मछली का कांटा लग गया, वो दर्द हो रहा है, इसलिए मैं आराम आराम से ही चलूँगा। इतनी जल्दी मंडी बंद नहीं हो जाएगी, मंडी का समय बारह बजे तक रहता है। अरे अखिलेश, जब तुम्हारे पैर में मछली का कांटा लग गया था तो तुम मुझे वहीं पे बताते, मेरे पास इसका बहुत सरल उपाय है, मैं वहीं पे इलाज कर देता। चलो मंडी पहुंच के पहले तुम्हारे पैर का इलाज करते हैं जहां पे कांटा लगा है, उसके बाद फिर मछलियां बेचेंगे। राहुल, तुम अपना उपाय अपने पास रखो, मुझे तुमसे इलाज नहीं करवाना है अपने पैर का, नहीं तो तुम्हारे उपाय के चक्कर में पता लगे लेने के देने पड़ जाएं। मैं तो सीधा डॉक्टर के पास जाऊंगा, वहीं पे कांटे का इलाज करवाऊंगा। अरे लालू चाचा, थोड़ा कदम जल्दी बढ़ाओ भाई, मंडी भी जल्दी पहुंचना है। अखिलेश, चल तो रहा हूँ भाई, और कितना तेज चलूँ, एक तो बुढ़ापा आ गया है, तुमको इतनी भी शर्म नहीं आ रही है कि मैं बुढ़ा हो गया हूँ, मुझसे कह रहे हो थोड़ा तेज चलो। और दूसरी चीज़ मेरी बात सुनो, मंडी पहुँचने के बाद मछलियों का रेट सस्ता नहीं करना है, महंगे दामों में बेचना है, क्योंकि बहुत मेहनत से हमने मछली पकड़ी है। और दूसरा चीज़, फुटकर तो बिल्कुल भी नहीं बेचना, एक किलो दो किलो। लालू चाचा, ये बात तो तुमने बिल्कुल सही कि हमें फुटकर बिल्कुल भी नहीं बेचना है, इकट्ठा ही सारी मछलियाँ बेचनी है। लेकिन वो देखो मोदी जी आ रहे हैं, उनसे तो बात भी मत करना, चुप करके चले चलो मंडी।
अरे भैया राहुल अखिलेश रुको तो सही यार, तुम तो इतने जल्दी जल्दी भागे जा रहे हो, रुको रुको भाई, हमें भी थोड़ी सी मछली दे दो। आज तो तुम लोगों ने बहुत अच्छी खासी मछलियां पकड़ रखी है, ऐसा करो एक किलो मछली हमें भी दे दो।
मोदी जी, हम एक किलो दो किलो मछली फुटकर में नहीं बेचते हैं, सारी की सारी इकट्ठा बेचेंगे। और वैसे तुम क्या करोगे मछली, तुम तो शाकाहारी हो यार, फिर तुम क्या करोगे मछली लेके?
राहुल, बात ऐसी है, मैं मछली भी खाता हूँ और नॉन वेज भी खाता हूँ, लेकिन मैं सबसे झूठ बोलता हूँ कि मैं कुछ नहीं खाता हूँ, प्योर शाकाहारी हूँ। इसलिए मुझे चुपचाप एक किलो मछली दे दो, मैं चुपके से लेके जाके बना के खा लूँगा। और हाँ, किसी को बताना मत मैं कि मछली खाता हूँ।
मोदी जी, तुम तो बड़े झूठे आदमी हो यार, लोगों से बोलते हो कि मैं प्योर शाकाहारी हूँ और तुम मुझसे मछलियाँ मांग रहे हो। वैसे मछली के मालिक लालू जी हैं, इनसे बात करो, ये अगर जो दे देते हैं तो ले लो।
अरे लालू जी, फिर जब तुम मालिक हो यार तो एक किलो मछली दे दो भाई, बहुत दिल कर रहा है मछली खाने की और तुम्हारी मछलियाँ भी बड़ी अच्छी लग रही हैं, इसलिए एक किलो दे दो, चुपके से हम ले जाके बना के खा लें।
चुप बुड़बक, तुम लोगों को बहुत मूर्ख बनाता है, इसलिए हम तुझको तो बिल्कुल भी मछली नहीं देंगे। लोगों को बोलेगा मैं शाकाहारी हूँ और यहाँ आके चुपके से मछली मांग रहा है, बिल्कुल भी नहीं देंगे। हम मंडी में ले जाके अच्छे दामों में बेचेंगे। और दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।